पहले तो मैं आपको लाइप रूफ दिखाऊंगा कि सिर्फ और सिर्फ तीन से चार दिन के अंदर नदर हमने USA की आईडी के रेट कर लिया है और इसी मेथड को यूज करते हुए आप भी बल्क में फेस्बुक की USA आईडी बना सकते हैं जिसकी कम असकम कीमत 1000 से लेके 2000 पर मार्किट में चल रही है आप खुद के लिए बनाएं तो अपना सेट अप लगा सकते हैं अगर आप इसको सेल करें तो आप डेली बेस पे अपना किचन चला सकते हैं दो-तीन हजार उसको सेल करके तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको एक लाइक ज़रूर कीजेगा क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको लाइप रूफ पहले दिखाऊंगा उसके बाद आपको मैथड शेयर करूँगा आपने सिर्फ इस मैथड को फोलो करना है आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो दिहान से देखिएगा क्योंकि ये अपडेट मैथड है इससे पहले भी मैंने इसके उपर वीडियो बनाई है लेकिन ये अपडेट मैथड है तो लाइप प्रूफ सबसे पहले आप चेक कर लें यह आईडी हमने जो बनाई है ना यह कितरे दिनों में हमारी verified हुई है तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि यह हमारी जो last post है ना वो 6 दिन पहले हमने की हुई है ठीक है यहाँ पर यह देख लिए हमने check-in किया हुआ है Facebook को के हमारी यह जो post है ना यह हमने मतलब डाली हुए 6 दिन पहले है तो 6 दिन पहले हमने यह ID बनाई है और आज की डेट में मैं इसकी आपको verification दिखा देता हूँ कि यह वाली हमारी ID बिल्कुल USA पे confirm हो चुकी है आप भी इस तरह मतलब एक हफ़ते में एक ID से लेके 10-15 IDs easily मतलब बना सकते हैं सेम प्रोसेस को आपने follow करना है मैं एक ID आपको बना के दूँगा आपने यही काम bulk में करना है ठीक है तो सबसे पहले मैं इसकी setting में जाता हूँ और setting में जाने के बाद यहाँ पे आपको इसकी location चेक करवा देता हूँ तो यहाँ पर मैं information पर जाता हूँ यहाँ ठीक है जैसे मैं इसके उपर click करूँगा तो हमारे सामने इसकी information आ जाएगी तो यह देखें यहाँ पर यह हमारी जो primary location है यह कह रहा है कि आप Washington में बैठे हुए हो ठीक है जबकि मैं पाकिसान में बैठा हूँ और यह हमारी USA वा बनेगी otherwise वह मतलब location confirm नहीं होगी अगर बनेगी तो वह disable हो जाएगी तो सबसे पहले अगर आपने बल्क में बनानी है तो आपके पास होने चाहिए Gmail अब Gmail कौन सी होनी चाहिए बहुत सारे बंदे मुझे यह question करते हैं तो Gmail आप ले ले आउटलूक का ले ले जीमेल कोई भ बेस्ट है इसके लिए या आपका जो Gmail होता है Google वाला आप वह वाला यूज़ कर ले अदरवाइस टेम्प मेल या आप कोई और मतलब थर्ड पार्टी है मतलब Gmail यूज़ करेंगे ना तो उसके उपर आपको सही तरह से यह नहीं बनेगी या बनेगी तो disable हो जाएगी ठीक ह उसके बाद आपने क्या करना है आपने PC और Laptop इन दोनों मेंसे कोई एक चीज़ ले लेनी है अदरवाइस अगर आपके पास mobile है तो आप mobile के उपर भी ये कम कर सकते हैं ठीक है अब mobile के उपर कैसे काम करना है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में मतलब बता दूँगा साथ में बताता जाओंगा ताकि आप लोगों को समझा सके तो mobile भी आप यूज़ कर सकते हैं PC या laptop भी आप यूज़ कर सकते हैं ठीक है उसके बाद अब आपने तीसरी चीज़ जो के आपके पास होनी चाहिए वो आपके पास होनी चाहिए RDP आपके पास USA की होनी चाहिए कोई 4GPU, 6GPU, 8GPU जो भी हो ठीक है और उसके बाद यह आपके पास VPN होना चाहिए इन दोनों में से कोई एक चीज़ आपके पास होनी चाहिए तो अगर आपके पास पेड़ VPN नहीं है तो यह मैं नमबर मेंचन कर रहा हूँ इसको मैसेज करें 9000 वाला VPN आपको सिर्फ और सिर्फ आपने एमिलेटर यूज़ करना है, for PC, PC के लिए आपने एमिलेटर यूज़ करना है, mobile के लिए आपने एमिलेटर यूज़ नहीं करना है, तो मैं PC पी आपको बना के दिखा देता हूँ, same यही method आपने mobile में follow करना है, for example आपने mobile ले लिए उसके पर WPL लगाएं और उसके data connection off कर दे, wifi पे ID बनाएं आपकी बन जाएगी, ठीक है, तो सबसे पहले मैं इस ID को logout कर देता हूँ, logout करने के बाद आप यहां पे देखें, यह हमारी ID होगी है, यहां से हम करेंगे create new Facebook, ठीक है, जैसे हम करेंगे तो यहां पे आजाएंगे join Facebook, हम इसको next कर देंगे, next करन अपना नाम लिखना है, अब नाम आप कोई भी नहीं लिखना, नाम आपने हमेशा fake random, मतलब जो के पहले इस दुनिया भी नहीं है, वो आपने generate करना है, और यह सारा काम मैं emulator के अंदर कर रहा हूँ, आपको फिर बता दूँ, PC के अंदर मैंने emulator install किया हुआ है, आपने भ Google पे एक website है, वहाँ पे जाके आपने लिखना है fake person generator या random person generator लिखेंगे ना तो पहली website आ जाएगी, आपने इसको open कर ले रहा है, जैसे आप इसको open करेंगे तो यहाँ पर यह देखें, यह उन्होंने एक fake person की मतलब हमें generate कर दिया AI ने ठीक है, अब इस बंदे का नाम पहल दालना है, ठीक है, खुद से कोई चीज़ ने डालनी, सारी यहाँ से copy paste करना है, अगर खुद से डालेंगे तो आपकी ID disable हो जाएगी, और बाद में recover भी नहीं होगी, अगर आप यहाँ से डालेंगे तो आपकी ID disable नहीं होगी, तो यहाँ पर यह देखें, यह मैंने नाम first name और second name, वहाँ से copy कर गए, यहाँ पर डाल दिया है, तो मैं इसको next करना start करना, जैसे मैं next करूंगा, यहाँ पर यह देखें, यह हमारा email और phone number मांग रहा है, अब phone number अगर आप पाकिसानी भी डालेंगे, चल जाएगा, otherwise मैं आपको यही suggest करूंगा, कि आप email के through ही, इसको sign आप करें, तो मैं email पर click कर देता हूँ, अब यहाँ पर आपने email डालनी है, email आपने outlook मैं आपको order भी बता चुका हूँ, या Gmail आपने use करनी है, तो मेरे पास पहले ही एक outlook की email है, मैं वो यहाँ पर put कर देता हूँ, ताकि आपको मतलब समझ आ सके, ठीक है, तो यहाँ पर मै यार proper knowledge लेने के लिए ना, यह थोड़ी सी वीडियो lengthy होती है, तो उसको देख लिया करें, ठीक है, तो यह मैंने email लिख दिया है, उसके बाद मैं गया करूँगा, अब मैं इसको simple next कर दूँगा, ठीक है, जैसी मैं इसको next करूँगा, तो मेरे पास यह date of birth मांग रही है, त ठीक है, तो मैं यहाँ पर कोशिच करूँगा, यहाँ पर date of birth लग जाए, लेकिन नहीं लग रही है, मतलब खुद से यहाँ पर डाल देते हैं, तो यहाँ पर हमने date of birth सेट कर दिया, उसके बाद हम simple next करेंगे, next करने बाद यहाँ पर male और female यहाँ से पूछ रहा है, तो आ हमारे पास एक Facebook की ID आ चुकी है, Facebook की ID आने के बाद यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर लगा देते हैं, और उसके बाद आपको OK करके दिखाता हूँ कि हमारी Facebook ID बन चुकी है, और यह login होना start हो गई है, ठीक है, यहाँ पर यह देख लें, यह हमारी profile pick मांग रहा है आपने उसी बंदे की pick जो के Google पे है, वहाँ से copy करनी है, और यहाँ पर add कर देनी है, टाइम बचाने के लिए मैं यहाँ पर skip कर रहा हूँ, यह सारी चीज़ें लेकिन आपने यह सारी चीज़ें फुल्फिल करनी है, अब यहाँ पर यह देख लें, जैसे Facebook ID बनी है तो इस location confirm नहीं हुए, ID बन गिया, ठीक है, तो उसके बाद मैं यहाँ पर दुबारा आपको location वाले option पर ले जलता हूँ, वहाँ पर जाकर आपको दिखाता हूँ, कि हमारी location अभी यह unknown show कर रहा है, जो हमारी location USA की होनी है, वो अभी unknown show कर रहा है, तो यहाँ पर login information पर चले जाते है यह unknown show कर रहा है, मतलब अभी तक इसने location नहीं पकड़ी, यह location कैसे पकड़ेगा, उसका भी एक तरीका है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, आपने भी same इसी method को follow करना है, तो आप easily अपनी location confirm करवा सकते हो, ठीक है, तो simple आपने कहा करना, आपने थोड़ा सा वापिस आ ज प्रिट करने के बाद आपने post पे option पे click करना है, जैसे आप post को option पे click करेंगे ना, तो आपने यहाँ पे check-in करना है, अब check-in क्या होता है, कि आपकी जो location है ना, वो Facebook के पास जाए, ठीक है, वो कैसे जाए, आपने यहाँ पे Facebook को tag करना है, और इस post को आपने public रखना है, य यह आपने लाजमी लिखना है, इससे यह होता है कि Facebook के जो bots होते हैं, वो आपकी ID की यह जो hashtag है, उनके उपर नजर रखते हैं, और वो जल्दी आपकी ID की location confirm कर देते हैं, उसके बाद add location पे click करना है, जैसे आप click करेंगा तो यह automatically जो भी आपका VPN जिस जहां से connect होगा ना, वो टॉप पे आजाएगा, आपने उस suggestion वाले option पे click कर देना है, और उसके बाद आपने इसको save कर देना है, तो यह हमारी check-in हो गी है, मतलब हमारी post हो गई है, Facebook के उपर, हमारे wall के उपर एक post चली गया है, जो कि location वाली है, यह देखेंगे, अभी अभी मैंने लिखी है, त आपकी location confirm हो जाएगी, आपकी location वो USA की हो जाएगी, फिर आपने अपनी primary location में जाके check करना है, दो तीन दिन के बाद आप देखेंगे, कि वहाँ पे आपकी जो primary location है, वो मतलब हो जाएगी, तो इस तरीके से आपने USA की verified ID बनानी है, जो कि मतलब location confirm होती है, और इसी के उपर तो आप easily मतलब अपनी Facebook की ID बना लेंगे, तो VPN के लिए मैं यहाँ पर number mention किया हुआ है, इस बंदे को आपने बोलना है कि तारिक बही ने message मतलब आपका number दिया है, हमें VPN चाहिए, browsing VPN है, मतलब आप Google में भी use कर सकते हैं, Chrome browser में, या आप अपने mobile में भी उसकी application डाउनलोड क करके, दोनों में एक time में use कर सकते हैं, और ये एक साल के लिए है, बहुत ही अच्छा package है, अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, वीडियो कैसे लिए की ज़रूर बताएगा, मिलते हैं को और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दे इचासत, अलाफीज